हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. आज हम पढ़ने वाले हैं भौतिक विज्ञान में यांत्रिकी का पार्ट नंबर टू, जो कि आने वाली प्रतियोगी परीक्षा वर्ग एक और वर्ग दो के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये जो प्रश्नोत्तरी है आज की One Liner प्रश्नोत्तरी है। इसमें हम सबसे पहले जानेंगे भारहीनता की आवश्यकता में एक मोमबत्ती की ज्वाला का आकार वही रहेगा। एक केशनली में जल की अपेक्षा एक तरल अधिक ऊंचाई तक चढ़ता है। इसका कारण है तरल का पृष्ठ तनाव जल की अपेक्षा अधिक है। गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया? इसका आंसर है न्यूटन। ऊर्जा संरक्षण का आशय है कि ऊर्जा को ना तो सृजन हो सकता है और ना ही विनाश हो सकता है। पास्कल इकाई है तापमान की। एक किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर का स्क्वायर दाब समतुल्य है शून्य दशमलव एक बार के। क्यूसेक से क्या मापा जाता है? इसका आंसर है जल का बहाव। किसी पिंड का भार ध्रुवों पर सर्वाधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लिफ्ट में किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष भार वास्तविक भार से कम होता है जब लिफ्ट जा रही हो त्वरण के साथ नीचे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी ऊंचाई भूस्थिर उपग्रहों की है? इसका आंसर है छत्तीस हजार किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महान वैज्ञानिक आर्किमिडीज किस देश से संबंधित हैं? इसका आंसर है ग्रीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी की बूंदों का तेलीय पृष्ठों पर ना चिपकने का कारण है आसंजक बल का अभाव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुल्यकारी उपग्रह घूमता है पृथ्वी के गिर्द पश्चिम से पूर्व की ओर। पहिए में बॉल बियरिंग का कार्य है स्थैतिक घर्षण का गतिज घर्षण में बदलना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि लोलक की लंबाई चार गुनी कर दी जाए तो लोलक के झूलने का समय दोगुना हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेंडुलम को समुद्र पर ले जाने पर उसकी समय अवधि बढ़ेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कण का द्रव्यमान m तथा संवेग p है, इसकी गतिज ऊर्जा पी टू बटे टू एम होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक भू उपग्रह अपने कक्ष में निरंतर गति करता है, यह अपकेंद्र बल के प्रभाव से होता है जो प्राप्त होता है पृथ्वी द्वारा उपग्रह पर लगने वाले गुरुत्वाकर्षण से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घड़ी के स्प्रिंग में भंडारित ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा कहलाती है। कक्षा में अंतरिक्ष यान में भारहीनता की अनुभूति का कारण है कक्षा में त्वरण बाहरी गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण के बराबर होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूटन के गति के तीसरे नियम के अनुसार क्रिया तथा प्रतिक्रिया से संबंधित बल है। इसका आंसर है हमेशा भिन्न भिन्न वस्तुओं पर ही लगे होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक क्रिया के बराबर व विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होती है। यह कथन न्यूटन के गति का विषयक तृतीय तृतीयक नियम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम के कारण संभव है? इसका आंसर है तृतीय नियम के कारण संभव है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दलदल में फंसे व्यक्ति को लेट जाने की सलाह दी जाती है क्योंकि क्षेत्रफल अधिक होने से दाब कम हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बर्फ के टुकड़ों, बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में दबाने पर टुकड़े आपस में चिपक जाते हैं क्योंकि दाब अधिक होने से बर्फ का गलनांक घट जाता है। पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का कितना भाग चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के सबसे नज़दीक है? इसका आंसर है एक बटे छः। किसी पिंड का द्रव्यमान तथा भार में अंतर होता है क्योंकि द्रव्यमान स्थिर रहता है जबकि भार परिवर्तनीय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी भी स्थिर या गतिशील वस्तु की स्थिति और दिशा में तब तक कोई परिवर्तन नहीं होता जब तक उस पर कोई बाह्य बल सक्रिय ना हो। यह कथन है न्यूटन की गति का विषयक का प्रथम नियम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा नियम इस कथन को वैध ठहराता है कि द्रव्य का ना तो सृजन किया जा सकता है और ना ही विनाश? इसका आंसर है ऊर्जा संरक्षण का नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑटोमोबाइल में प्रयुक्त द्रव चालित ब्रेक एक प्रत्यक्ष अनुप्रयोग है पास्कल के सिद्धांत का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जा सकती है? इसका आंसर है द्रव्यमान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई साइकिल सवार किसी मोड़ में घूमता है तो वह अंदर की ओर झुकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रीम सेपरेटर में दूध में से वसा को किस कारण से अलग किया जा सकता है? इसका आंसर है अपकेंद्रीय बल की वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य पर ऊर्जा का निर्माण होता है नाभिकीय संलयन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है नाभिकीय संलयन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी के एक गिलास में एक बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, जब बर्फ पिघलती है तो पानी के स्तर पर क्या प्रभाव होगा? उतना ही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी से भरी डॉट लगी बोतल में जमने पर टूट जाती क्योंकि जमने पर जल का आयतन बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लैंप में बत्ती में तेल चढ़ता है कैपिलरी क्रिया के कारण।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब शुद्ध जल में डिटर्जेंट डाला जाता है तो पृष्ठ तनाव घट जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्किमिडीज का नियम किससे संबंधित है? इसका आंसर है प्लवन के नियम से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेल जल के तल पर फैल जाता है क्योंकि तेल का पृष्ठ तनाव जल से कम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्रव की बूंद की आकृति गोलाकार होने का कारण है उसका पृष्ठ तनाव। वर्षा की बूंद गोलाकार होती है, सतही तनाव के कारण होती है गोलाकार। एक द्रव बूंद की प्रकृति गोल आकार की आकार लेने की होती है, जिसका कारण है उसका पृष्ठ तनाव। स्थिर पानी में मिट्टी का तेल डालने पर मच्छर कम होते हैं क्योंकि लार्वा के सांस में बाधा डालता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी से निकलने पर शेविंग ब्रश के बाल आपस में चिपक जाते हैं, इसका कारण है उसका पृष्ठ तनाव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थिर गति से जा रही खुली कार में बैठा एक बालक गेंद को हवा में सीधे ऊपर फेंकता है, गेंद गिरती है उसके हाथ में। जेट इंजन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? रेखिक संवेग के। दूध से मक्खन निकालने पर दूध का घनत्व घटता है। जब किसी वस्तु को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाया जाता है तो उसका भार घट जाता है। जब एक चल वस्तु की गति दुगनी हो जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा चौगुनी हो जाती है। अंतरिक्ष यात्री अंतरिक्ष में सीधे खड़े नहीं रह सकते क्योंकि वहाँ गुरुत्वाकर्षण नहीं होता है। संवातक कमरे की छत के निकट लगाए जाते हैं क्योंकि सांस में छोड़ी हुई गर्म हवा ऊपर उठती है और वह बाहर चली जाती है। हवाई जहाज में फाउंटेन पेन से स्याही बाहर निकल जाती है क्योंकि ऊंचाई बढ़ने से वायुदाब में कमी आ जाती है। धक्का सह प्रायः स्टील के बनाए जाते हैं क्योंकि उसकी प्रत्यास्थता अधिक होती है। चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है क्योंकि यह सूर्य का प्रकाश पाता है। जब एक ठोस पिंड को पानी में डुबोया जाता है तो उसके भार में ह्रास होता है। यह ह्रास कितना होता है? विस्थापित पानी के भार के बराबर। बर्फ में तैरती है परंतु अल्कोहल में डूब जाती है क्योंकि बर्फ पानी से हल्की होती है तथा अल्कोहल से भारी होती है। चलती हुई बस जब अचानक ब्रेक लगाती है तो उसमें बैठे हुए यात्री आगे की दिशा में गिरते हैं। इसके द्वारा समझाया जा सकता है कि न्यूटन का पहला नियम है ये। रॉकेट की कार्यप्रणाली किस सिद्धांत पर आधारित होती है? संवेग संरक्षण सिद्धांत पर। अश्व यदि एकाएक चलना प्रारंभ कर देता है तो अश्वारोही के गिरने की आशंका विश्राम जड़त्व कहलाती है।
क्रिकेट का खिलाड़ी तेज़ी से आते हुए बॉल को क्यों अपने हाथ को पीछे खींचकर पकड़ता है? बॉल विश्राम की स्थिति में आ सकती है। प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है क्योंकि इससे पानी का क्वथनांक बढ़ जाता है। वायु दाब मापी की रीडिंग में अचानक गिरावट इस बात का संकेत है कि मौसम तूफानी होगा।